National Khabar सब पर नजर।
नमस्कार दोस्तों, heal max clinic and research centre के हेल्थ बेस्ड शो में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं अशीता वर्मा और हमेशा की तरह एक नए एपिसोड में नए विषय के साथ आ चुकी हूं। दोस्तों, आज हम जिस बीमारी के बारे में बात करने वाले हैं वो आपकी पर्सनल ही नहीं प्रोफेशनल लाइफ को भी बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है। यानी कि या तो आप बहुत पतले हो जाते हो या बहुत ज़्यादा मोटे हो जाते हो। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही पहचाना, मैं thyroid के बारे में बात करने वाली हूँ। दोस्तों, ये बीमारी आपको हर एज ग्रुप में नज़र आएगी। बच्चों की बात करूँ, बुज़ुर्गों की बात करूँ या टीन एजर्स की बात करूँ, ये आपको हर जगह नज़र आएगी। तो आइए जानते हैं और डीपली समझते हैं कि आखिर हम thyroid से कैसे बच सकते हैं और साथ ही साथ अगर हो जाए तो कैसे हम क्योर कर सकते हैं। तो आज हमारे स्टूडियो में Dr Raghav मौजूद हैं और उनसे आज हम चर्चा करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि कैसे thyroid से बचा जाए। Dr Raghav, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप आज हमारे स्टूडियो में आए। सो Dr Raghav, आज हम जिस विषय में चर्चा करने वाले हैं वो हर एज ग्रुप में नज़र आता है, चाहे बच्चों की बात करूं, टीनेजर्स की, अडल्ट की या बुज़ुर्गों की। तो thyroid आखिर है क्या, सबसे पहले हम ये जानना चाहते हैं।
हाँ आशिता जी जो है आपने बहुत ही अच्छा टॉपिक चुना thyroid. नमस्कार मित्रों, आपका heal max clinic के हेल्थ बेस्ड प्रोग्राम में आपका स्वागत है फिर से। और आज जैसा कि एक नया टॉपिक लेके आए हैं thyroid. तो आज मैं आपको thyroid के बारे में बताऊंगा। ये thyroid जो है अब बहुत ही ज़्यादा फैलता जा रहा है। जो आजकल की जीवन शैली है उसके हिसाब से हम देखते हैं तो इसके जो है करोड़ों करोड़ लोग जो है पेशेंट हैं। आप जिसको देखोगे तो या तो बहुत ही मोटे होंगे या बहुत से बहुत पतले होते हैं, उसको देख के पता लग जाता है कि ये तो thyroid से पीड़ित है। देखिए thyroid जो है आ, हमारे यहाँ पे जो है गले में ये thyroid होता है, एक ग्रंथि होती है जो कि एक हार्मोन रिलीज़ करती है। उस हार्मोन से जो है हमारे शरीर का विकास, वृद्धि और जो है कमियां जो है वो काफ़ी इससे प्रभावित होती है। तो इसको जो है thyroid को आयुर्वेद में आउटू ग्रंथि भी कहा जाता है कि ये जो है, और ये जो है हमारे मेटाबॉलिक को एक तरीके से कंट्रोल करती है, चयापचय की गति को कंट्रोल करती है। तो thyroid का जो है, जो ये हार्मोन ग्रंथ है, ग्रंथि है, ये जो है हमारे शरीर को हर क्रिया को प्रभावित करती है। ये नहीं पूरे शरीर को, हर क्रिया को प्रभावित करती है। तो जो thyroid है इसके जो है दो टाइप वैसे मेन होते हैं, क्योंकि मैंने आ, आप जो क्वेश्चन करने वाले तो मैंने बता ही दिया कि भाई ये कितने टाइप का होता है।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ जी।
thyroid जो है दो टाइप का होता है।
हम्म।
एक तो जो है ये हाइपर thyroid हाइपर थायराइडिज्म होता है, जिसमें कि जो हमारी thyroid ग्रंथि है वो ज़्यादा सक्रिय हो जाती है और वो थायरोक्सिन नाम का हार्मोन जो है वो ज़्यादा ही रिलीज़ करती है, जिससे हम लोगों को ज़्यादा भूख लगती है और ज़्यादा भूख लगती है तो उससे हमारा वज़न भी कम हो जाता है।
हम्म। हम्म, हम्म। हाँ। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो इसमें जो इसके जो मेन लक्षण है हाइपर वालों के, तो इसमें ये होता है कि हाइपर में टी फोर टी थ्री जो है ज़्यादा बनता है, वो ज़्यादा काम करता है, ज़्यादा बनता है, तो उससे जो है ये जो हाइपरथायराइडिज्म है ये ज़्यादातर पुरुषों में होता है, स्त्रियों में ये कम देखने को मिलता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो इसमें क्या है कि इसके क्या लक्षण हैं ये भी मैं बता दूं कि भाई जो है हाइपरथायराइडिज्म के लक्षण क्या हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
देखिए हाइपरथायराइडिज्म में क्या होता है, घबराहट होती है, चिड़चिड़ापन आता है, इसमें जो है पसीना ज़्यादा आता है और कईयों को आपने देखा होगा उसके हाथ कांपते हैं, हाथों का कांपना शुरू हो जाता है।
हाँ। अच्छा। हम्म, हम्म। ओके। हम्म, हम्म।
इसमें जो है बालों का झटना, बाल पतले होना शुरू हो जाते हैं, अनिद्रा की बीमारी यानी नींद कम आती है, वो प्रॉब्लम इसमें हो जाती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
दिल की धड़कन जो है वो एबनॉर्मल सी हो जाती है, बढ़ जाती है, मांसपेशियों में कमजोरी और दर्द शुरू हो जाता है और इससे क्या है कि ऑस्टियोपोरोसिस होने की संभावना रहती है, हो जाता है और महिलाओं की मासिक धर्म की गड़बड़ी इसमें होती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा, ओके।
फिर इसके बाद में हाइपोथायरॉयडिज्म होता है दूसरा, कि हाइपोथायरॉयडिज्म में क्या होता है, उसमें क्या होता है कि जो थायरोक्सिन जो है ये कम बनता है, कम बनता है तो क्या होगा कि हमारी क्रियाओं पे प्रभाव पड़ता है और इसमें वज़न बढ़ता है, इसमें वज़न बढ़ना शुरू हो जाता है।
हाइपोथायरॉयडिज्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
इसमें आप देखेंगे कि जो मोटे मोटे लोग होते हैं उनको हाइपोथायरॉयडिज्म होता है और उसमें क्या होता है कि हृदय गति भी धीमी पड़ जाती है, उसमें जो है आपको अवसाद की चांसेस होती हैं, डिप्रेशन के चांस होते हैं, सर्दी ज़्यादा लगती है, त्वचा शुष्क हो जाती है, स्किन जो है ड्राई हो जाती है, ड्राइनेस आती है, आँखों पे और चेहरे पे भी सूजन सी इसमें आ जाती है और बार बार भूलने की बीमारी भी इसमें हो जाती है।
हम्म, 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 हम्म,
कंफ्यूज आदमी रहता है जिसको ये thyroid हो गया तो और उसको हाइपोथायरॉयडिज्म है तो उसको भूलने की बीमारी ज़्यादा होती है।
हम्म, हम्म। अच्छा, मतलब काफ़ी नॉर्मल डे टू डे लाइफ में चीज़ों को भूल जाते हैं, जैसे कपड़े कहाँ रख दिए।
हाँ हाँ, और जो है कोलेस्ट्रॉल वगैरह की प्रॉब्लम इसमें आ जाती है।
अच्छा, अच्छा।
तो आप देखेंगे वो मोटा है तो उसको फैट ज़्यादा बन रहा है, क्योंकि मेटाबॉलिक जो है उसका रेट डिस्टर्ब हुआ पड़ा है तो उसमें मोटापा तो चढ़ना शुरू हो जाता है, फैट भी जो है वो ज़्यादा बढ़ता है।
ओके। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो उससे क्या है कि हार्ट पे जब प्रेशर पड़ता है कि वज़न ज़्यादा है तो हाई ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाती हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
और महिलाओं में क्या है कि पीरियड डिस्टर्ब हो जाते हैं, जो एक 28 दिन का साइकिल होता है वो 40-40 दिन, 60-60 दिन, दो-दो महीने में होता है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
और कईयों को इसमें जो है
हम्म।
संतानोत्पत्ति में बड़ी बाधा आती है।
अच्छा।
तो क्योंकि जब क्लियरेंस ही सही नहीं होगा तो कई तरह की प्रॉब्लम्स आ जाती है।
हम्म, हम्म।
तो इन ऐसी महिलाओं को जो है संतान उत्पत्ति में बड़ी परेशानी होती है।
तो मतलब डॉक्टर साहब, अ, रोग एक है लेकिन, अ, अगर देखा जाए तो इसके कितनी सारी सिम्टम्स है और एक रोग से कितने सारे रोग बन रहे हैं।
हाँ नहीं, इसमें क्यों देखिए इसको जो था, thyroid ग्रंथि है इसका तो बहुत ही प्रभाव हमारे शरीर पर पड़ता है।
हम्म।
इसमें जो है क्योंकि एक हार्मोन है और इस हार्मोन का क्या काम है कि आपके वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स ये जो है इनको नियंत्रित करता है, मेटाबॉलिक जो है उस रेट को कंट्रोल करता है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
ये जो हमारे ब्लड में शुगर, कोलेस्ट्रॉल जो है फॉस्फोलिपिड वगैरह की मात्रा को कम करता है कि वो भाई ज़्यादा ना बढ़े, उसको कंट्रोल करता है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
हड्डियों का विकास और जो मानसिक विकास है वो भी यही करता है।
हम्म, हम्म।
हृदय गति, बीपी, इन सबको ये कंट्रोल करता है।
हम्म।
और जो महिलाएं जो बच्चों को दूध पिलाती हैं तो स्तनपान कराती हैं, उनकी दुग्ध वृद्धि करता है, दूध में बढ़ोतरी करता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
कई महिलाओं में क्या हो कि दूध कम बनता है तो बच्चे को बाहर से देना पड़ता है, तो उसका क्या असर हुआ कि अगली पीढ़ी पे भी असर हो गया कि जो उनकी संतान है उसको माँ का जो है दूध भी कम मिला और वो बाहर से उसको कम आयु के बच्चे को ही बाहर का खिलाना शुरू कर देते हैं, तो उससे क्या है उसका भी पालन पोषण प्रॉपर नहीं होता।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। सही बात है। हाँ। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। मतलब एक रोग है डॉक्टर साहब और यहाँ पे कितनी ज़्यादा मैं कहूँगी कि आगे की बीमारियाँ, आगे की पीढ़ियाँ अफेक्ट हो रही है।
हम्म
अ, अ, डॉक्टर साहब इसके कारण क्या है? मतलब thyroid होने के, क्योंकि बच्चों में देखा जाता है, कई बार ऐसा होता है कि 9-9 साल के बच्चों में thyroid हो गया है, टीनेजर्स में, एडल्ट्स में, बुजुर्गों में, तो कारण क्या है thyroid का?
हम्म जी जी जी। नहीं देखिए इसमें कारण तो काफ़ी हैं, क्योंकि कारणों में हम देखेंगे कि जो है आजकल की जो लाइफस्टाइल है, मतलब टेंशन, इतना तनाव, हर जगह तनाव है, है कि ऑफिस में गए वहाँ तनाव, घर में है तो वहाँ तनाव, और कहीं पे भी है तो आप अकेले बैठे बैठे भी तनाव में हैं कि भाई खन्ना जी तो इतने रईस हो गए और शर्मा जी मैं उससे भी ऊपर और मैं कहाँ, ये फालतू के भी तनाव कि भाई जो है आप अपनी कार्य क्षमता के हिसाब से तो सफल होगे जीवन में।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 सो ट्रू। हाँ। हम्म, हम्म, बिल्कुल सही है। हाँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
जब आप करेंगे कुछ नहीं और बैठे बैठे सपने ले रहे हैं कि मेरे को मैं यूँ कर लूँगा, ये कर लूँगा, और जो है ये शर्मा जी खन्ना जी क्या मैं तो गुप्ता जी से भी ऊपर जाऊँगा, ये जाऊँगा, और वो उस हिसाब से मेहनत नहीं करते तो वो फिर कहीं नहीं जाते और वो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
thyroid का ये एक भी कारण हो गया।
बड़ा फैक्टर है। हुँ, हुँ, हुँ,
तो तनाव हो गया, आयोडीन की कमी से भी जो है thyroid हो जाता है।
हुँ, हुँ।
तो आयोडीन का वैसे तो प्रचार होता रहता है, नमक के विशेष हैं, जो आयोडीन है वो हमारे खाने में काफ़ी होता है।
नमक और कहाँ पे स्रोत है? हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
ये तो एक कंपनियों का प्रचार है कि भाई जो है कि आप ये आयोडीन युक्त नमक है और तो फिर लोग उस नमक को ज़्यादा खरीदेंगे, तो आयोडीन का ज़्यादा होना भी हमारे लिए नुकसानदायक है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो जितनी मात्रा हमें चाहिए हमें वो स्पेशल नमक खाने की ज़रूरत नहीं होती।
हुँ, हुँ।
तो लेकिन आजकल वही है कि भागम भाग भी हमारी लाइफ है और उस भागम भाग का कुछ व्यापारी, कुछ कंपनी, कुछ वो, वो उसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ।
हम्म?
सो ट्रू।
तो जैसे आपने देखा होगा कि हम लोग ड्राइविंग भी कर रहे होते तो रोड पे लिखा होता है गति सीमा ये है, उस गति से आप ज़्यादा चलाओगे तो चालान कट सकता है, हैं?
हुँ, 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 हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ।
तो ऐसे हम जो हमारे नियम हैं हम उसके विरुद्ध जाएंगे तो वो चालान हमारी लाइफ का भी कट सकता है।
हुँ। कटेगा ही कटेगा।
तो इसमें जो है फिर कुछ लोगों को अनुवांशिक कारणों से भी thyroid हो जाता है।
हाँ। हाँ, हाँ।
जैसे मदर फादर को है तो बच्चों में भी आपने देखा हो काफ़ी घरों में बड़े मोटे मोटे बच्चे होते हैं, माता पिता भी मोटे मोटे और बच्चे भी मोटे मोटे, छोटे छोटे बहुत, हाँ, और कईयों में पतले पतले होंगे, सारे पतले पतले होंगे।
हाँ, हाँ। हुँ, हुँ। हेरिडेटरी वाली प्रॉब्लम। हाँ। पूरी फैमिली। हाँ, हाँ, हेरिडेट हाँ, हेरिडेटरी काफ़ी होता है।
तो ये जो है, हाँ, और काफ़ी लोग जो आजकल सोया आ, का ज़्यादा यूज़ करते हैं, सोयाबीन जो है, सोयाबीन की बढ़िया सोडा चा, सोया चाप वगैरह है, फैशन में चले हुए हैं भाई, नॉन वेज नहीं खाते हैं पर टेस्ट चिकन जैसा लेना है तो सोया खा लें, तो ज़्यादा सोया का प्रयोग भी thyroid को बढ़ाता है।
हाँ। अच्छा, सोया चाप। हाँ, हाँ। हाँ। बढ़ावा देता है।
हाँ, वो thyroid की।
अच्छा, डॉक्टर साहब अ,
फिर कुछ और भी कारण है, मतलब कि भाई thyroid ग्रंथि में सूजन आना, उस सूजन की वजह से thyroid हो जाता है।
हाँ। हुँ, हुँ।
कईयों को जो है कि एक हाशिमोटो रोग होता है उसके कारण हो जाता है।
हुँ, हुँ।
कईयों को जो है गंडमाला मतलब कि गोइटर जिसको बोलते हैं उसकी वजह से भी हो जाता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी से भी thyroid हो जाता है।
हुँ, हुँ।
मतलब thyroid के ढेरों कारण है।
हुँ, हुँ।
और एलोपैथी कहती है ये ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है कि जिस बीमारी के कारणों का एलोपैथी में नहीं पता लगता तो उसको कहते हैं ये ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है, हैं?
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा।
तो ज़्यादातर में यही है। और इसकी जो है इसी कारण डायबिटीज़ भी ऐसा ही रोग है, उसको भी ऑटोइम्यून डिसऑर्डर बोलते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो वैसे जिसको डायब जिसको thyroid हो गया उसको डायबिटीज़ होना निश्चित है, चाहे वो हो कभी भी पर होगी निश्चित रूप से।
हम्म, हम्म। अच्छा, अच्छा। ओके।
तो ऐसे हमने
डॉक्टर साहब, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है हमारे दर्शकों को भी जानना होगा कि अगर thyroid हो जाता है, है ना, तो क्या, क्या परहेज करना चाहिए, कैसी डाइट रखनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें जिसका बिल्कुल भी प्रयोग हमारे, अ, you know खान-पान में नहीं होना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें जिसका खान-पान में प्रयोग करना चाहिए, एक्सरसाइज के बारे में क्या कहना चाहेंगे आप?
हम्म। देखिए हाँ वो मैं इसका बताऊंगा सारा ही।
हाँ।
आपने एक क्वेश्चन में कई क्वेश्चन कर लिए।
हम्म, हम्म।
तो इसमें क्या है कि देखिए कि thyroid तो बताया कि इस इस तरीके से बढ़ता है, उसमें कोई पतला होता है तो कोई मोटा हो जाता है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसमें यदि आपको इस तरह की शंका है वज़न जल्दी जल्दी कम हो रहा है या बढ़ रहा है, तो एक तो आप thyroid फंक्शन टेस्ट करा लें, टी एफ टी जो है उसमें जो है डॉक्टर बता देगा कि आपको thyroid है कि नहीं है।
हाँ। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
दूसरा, thyroid में क्या होता है कि आप जैसे वज़न बढ़ रहा है तो वज़न बढ़ रहा है तो फैट का प्रयोग कम करें, हैं, तली हुई चीज़ें ज़्यादा ना लें और नॉन वेज का प्रयोग कम से कम करें, ना ही करें तो कोई बात नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो इस तरीके के जो है हमें बचाव करने चाहिए। सिंपल खाना खाएं, सोया का परहेज़ करें, फैट्स ना लें, ये मक्खन उक्खन ये ज़्यादा ना लें।
बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
और लोगों के अपना अपना क्या है कि ये सोचना है कि भाई ये मोटे हो रहे हैं तो इसका मतलब ये तगड़े हो रहे हैं, हैं और ताकतवर हो रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो देखिए वो जो है ऐसा नहीं है, क्योंकि वो तो फूल रहे हैं, हैं।
हम्म, हम्म।
एक होता है सॉलिड बॉडी तगड़ा, वो अलग होता है।
मसल्स वाली, है ना? हाँ।
एक होता है कि भाई वैसे फूले जा रहे हैं तो उनका जो मोटापा है वो अलग तरह का, हाँ वो अलग तरह का होता है।
चर्बियों वाली, है ना? हम्म। हम्म।
तो जो मोटे तगड़े हैं ज़रूर वो ज़रूरी नहीं है कि thyroid के पेशेंट हैं, लेकिन जो फूल रहे हैं जिसका आपको स्पॉन्जी फैट सा नज़र आ रहा है तो समझो कि ये thyroid के पेशेंट है।
हम्म, हम्म। हम्म। हाँ।
तो इसमें खान पान का विशेष ख्याल रखें।
हाँ।
दूसरा, कुछ घरेलू उपचार कर लें, योगा करें, एक्सरसाइज करें, हैं उसमें हाँ योग में बहुत अच्छे ट्रीटमेंट एक तरीके से आप योग से इस thyroid को कंट्रोल कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
इसमें आप प्राणायाम करें।
हम्म। हम्म, हम्म।
प्राणायाम में जो है काफ़ी जैसे आप लोग करेंगे कि जो है ओम का उच्चारण करेंगे, जैसे हम करते हैं
हम्म,
तो इससे क्या होगा कि मैं लंबा तो पूरा दिखाऊंगा नहीं क्योंकि मैं काफ़ी अच्छा योग कर लेता हूँ। तो इसमें क्या है कि वाइब्रेशन हो रही है इससे ओंकार से जो है, जो हमारे हिंदू धर्म में जो है, ये जो हिंदू धर्म पे भी बात आ गई तो ये एक साइंटिफिक एक रिलीजन है, एक धर्म है, ये सनातन धर्म जो है ये पूरा रिसर्च पे बना हुआ है, पूरा जो है प्रमाणित है कि भाई ये ओम का क्या है, ये तो नासा ने भी सिद्ध कर दिया कि इसकी वाइब्रेशन का कितना असर होता है। तो इसमें क्या है कि ये जो एलोपैथिक वगैरह है ये तो समझो कि सारा आर्टिफिशियल मामला है कि किसी रोग को हम दबा लें उसको ठीक नहीं कर सकते। और जो आयुर्वेद है, आयुर्वेद क्या है कि ये देवताओं के लिए बना था पहले कि ये जो है अश्विनी कुमार जो है इन्होंने जो है देवताओं के इलाज के लिए इसको बनाया था। फिर देखा कि जनता भी हो गई, प्रजा हो गई, तो फिर उसके यूज़ के लिए भी है। तो thyroid का क्या है कि उपचार के बारे में आप बात करेंगे, इसका उपचार क्या है, तो देखिए एलोपैथी का मतलब कि आपके रोग को सीमित करना, उसको कुछ हद तक कम कर देना, और उन हर दवाई के साइड इफेक्ट्स होते हैं। thyroid thyroid में जैसे दवाइयाँ जो चलती हैं वो जीवन भर के लिए चलती हैं, थायरॉक्सिन वगैरह मतलब ढेरों हैं किसी उसको में। तो जो भी एलोपैथी में दवा चलेगी वो आपके thyroid को ठीक नहीं कर सकती। आप देखेंगे thyroid को कुछ हद तक उसने कंट्रोल किया और जो पेशेंट है वो बड़ा खुश होगा कि डॉक्टर साहब ने बताया कि मेरा तो thyroid कंट्रोल है।
हाँ।
thyroid की मात्रा वो कंट्रोल हो गई, जो मेजरमेंट है वो रिपोर्ट जो दिखा रही है उसमें आपका कंट्रोल हो रहा है, लेकिन आपके जो कॉम्प्लिकेशंस हैं वो नहीं रुकते कभी भी उन दवाओं से, और कॉम्प्लिकेशंस आएंगे। आपने जो ही thyroid की दवा शुरू करी, आप देखिए वो जो है पहले 25 mg की देगा, फिर 50 mg की देगा, फिर 100 mg की देगा, फिर उसके साथ साथ उसको कॉम्प्लिकेशंस आ रहे हैं, उनकी भी दवाइयाँ फिर शुरू और हो गई। उसने एक दवाई और जोड़ दी, उसने कहा कि डॉक्टर साहब मेरे तो मांसपेशियों में बड़ा दर्द हो रहा है। बोला अच्छा दर्द हो रहा है तो ये वो दवाई लो आप, हैं। फिर ऑस्टियोपोरोसिस हो गया, फिर उसका भी ट्रीटमेंट चलेगा। फिर thyroid में डायबिटीज़ हो गई, उसका एक और इलाज शुरू। फिर वो लेडीज़ में मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम आ रही है, उसकी भी दवाइयाँ शुरू हो गई। फिर उनको बच्चे नहीं हो रहे, फिर उसका यानी कि thyroid भी हाँ, एक मेडिकल इंडस्ट्री के लिए तो दुधारू गाय है वो भी, क्योंकि उससे thyroid हो गया तो आपको ढेरों ढेर प्रॉब्लम आती रहेंगी, ढेरों ढेर प्रॉब्लम आएंगी, ढेरों ढेर लोगों के फायदे होंगे।
एक लूपहोल बन गया है।
वेट बढ़ रहा है तो आप स्लिमिंग सेंटर जाएंगे हैं, तो उनका भी काम शुरू हो गया। आप जो है फिर जिम जाएंगे, स्लिमिंग सेंटर जाएंगे, दवाइयाँ खाएंगे। आप देखेंगे टीवी पे ढेरों विज्ञापन आते, मोटापा कम करें, जो है आप जो है फिट मतलब ढेरों मतलब व्यापार उसका चलता है। स्लिमिंग सेंटर में आपको डाइट के अलग से डॉक्टर जाइए, आप डाइटिशियन से मिल लें, फिर वो बताएगा आप देखिए आप में ये कमी है तो आप ये सप्लीमेंट ले लें, ये सप्लीमेंट ले लें।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
यानी कि thyroid भी एक बिजनेस है, बहुत बढ़िया।
एक बिजनेस है। <laughs>
तो देखिए यदि आपको thyroid है तो उसका एक सही सबसे बढ़िया उपचार heal max clinic and research centre के पास है।
हाँ। हाँ।
हमसे बेहतर कोई इलाज कहीं नहीं है और यहाँ पे मिसगाइड नहीं किया जाता। आपको जब भी इस तरह की कोई प्रॉब्लम है तो आप हमारे heal max clinic and research centre में बात करें, आपको हमारे स्पेशलिस्ट डॉक्टर गाइड करेंगे, मिसगाइड कोई नहीं करेगा।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
ये हमारा वादा है कि हमारे यहाँ पर लूट खसूट नहीं है, झूठ बिल्कुल नहीं है। आपका स्वास्थ्य हमारा जो है एक धर्म भी है, कर्म भी है कि हम आपको स्वस्थ रखें। तो heal max clinic and research centre में आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, हमारा वादा है। आपको thyroid की दवाइयाँ रोज़ रोज़ नहीं खानी और thyroid से जो होने वाले नुकसान है वो जो है आपको रोज़ रोज़ मतलब परेशान नहीं करेंगे। नहीं तो देखिए आपको बता दिया कि इसके क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं, आपको क्या क्या दिक्कत हो सकती है। और thyroid ठीक रखेंगे आपका टोटल विकास होगा, मानसिक विकास होगा, शारीरिक विकास होगा। जब आप मन और तन से फिट हैं तो धन भी आएगा ही, है जी, ये है।
हम्म, हम्म। क्या बात है, बिल्कुल सही कहा डॉक्टर साहब आपने कि health is the real wealth.
तो
Thank you so much doctor Raghav, आप यहाँ पे आए और हमें इतनी सारी बातें बताई thyroid के बारे में। और आजकल के जनरेशन में ये एक बहुत ही पॉपुलर डिजीज़ हो चुका है। तो जैसे कि डॉक्टर साहब ने कहा कि पहले तो बचाव करना है, लेकिन अगर फिर भी खुदा ना खास्ते अगर आप ग्रसित होते हैं thyroid से तो आप हमारे क्लिनिक में बेझिझक आ सकते हैं। दिए गए नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हैं और साथ ही साथ आप हमें मेल या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए I think इतना काफ़ी था। नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपसे मिलूंगी एक नए विषय के साथ, एक नए विषय में हम चर्चा करेंगे। तब तक dr raghav आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर ये
आपका भी धन्यवाद और आपका भी दर्शकों बहुत बहुत धन्यवाद जो आप हमारे प्रोग्राम इतने ध्यान से देखते हैं और अप्रिशिएट करते हैं। आपका हम बहुत बहुत आभारी हैं। और जो है आप भी फ़ायदा उठाएं और अपने अड़ोसी पड़ोसी और मित्रों को भी बताएं। और वैसे आप फिट रहें और यदि आप फिट नहीं हैं तो फिर आप ज़रूर कांटेक्ट करें।
बिल्कुल। तो जैसा कि डॉक्टर raghav ने कहा कि जो इन्फॉर्मेशन आपको मिली है ये आपको खुद तक नहीं रखनी है सीमित, आप अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को, अपने परिजनों को ज़रूर ये वीडियो शेयर करें।
नमस्कार।
और अगर ये वीडियो पसंद आई हो, आई थिंक 95% आई हुई होगी, तो आप प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।
National khabar सब पर नजर।